तो गाइस, इस लेक्चर के अंदर आपको मैं ये बताने वाला हूँ कि data pre-processing क्यों इंपॉर्टेंट है और किस तरीके से हम साइकिट लर्न यानी कि python की लाइब्रेरी जिससे Machine Learning हमने करनी है, data preprocessing का स्टेप जो है उसे हम अपनाते हैं। तो मैं अपनी स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ and hopefully it will be working fine now. और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर मैं डेटा के ऊपर कोई भी काम करता हूँ, so I need to be very aware about the data कि कहाँ से आ रहा है ये डेटा और डेटा के ऊपर कौन-कौन से प्रोसीजर जो है हम कर पा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि अक्सर औकात होता ही है कि जब भी हम डेटा को कहीं से लेके आते हैं यानी कि डेटा को कलेक्ट करते हैं, हमारे पास डेटा को कलेक्ट करने के बाद ऑप्शंस जो बचती हैं डेटा को साफ़ करने की और डेटा के ऊपर फर्दर काम करने की, ताकि वो डेटा इस काबिल बन जाए कि हम Machine Learning Model के अंदर उसको यूटिलाइज़ कर सकें, ठीक है। सो सबसे पहली चीज़, जब भी आपने डेटा को देखना है तो डेटा कहाँ से आता है, क्यों आता है, इसके पीछे आपकी साइंस होती है। वो कौन सी साइंस है? वो एम है आपका। जिस एम के ऊपर आप काम करके डेटा को लेके आ रहे हैं, उस एम के ऊपर यानी कि उस क्वेश्चन के ऊपर आप अपना डेटा कलेक्ट करते हैं या किसी से वो डेटा लेके आते हैं। तो एम या क्वेश्चन जो है ये आपके डेटा कलेक्ट करने का बाइस बनता है, ठीक है। और यूजुअली यही कुछ होता है जब भी आप कोई Machine Learning का मॉडल क्रिएट करते हैं तो पहले आपके पास क्वेश्चन आता है कि डेटा क्या है, और ये डेटा क्या है से बाद में अगली बात आती है कि डेटा कहाँ से आया, यानी कि डेटा का मेटा डेटा, मेटा डेटा यानी कि किसने कलेक्ट किया, क्यों कलेक्ट किया, इसमें से कौन-कौन सी चीज़ें थी जो हमारे पास, अ, समझना ज़रूरी हैं, और डेटा कलेक्ट करने के बाद हमारे पास कौन सी ऐसी, अ, टेक्निक है जिसको हम यूज़ करके इसको Machine Learning Model के अंदर हम चेंज कर सकते हैं। सो डेटा का मेटा डेटा और डेटा खुद, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, ठीक है। डेटा और डेटा का मेटा डेटा। डेटा का मेटा डेटा ये बताता है कि डेटा का कलेक्शन का पर्पस क्या था, डेटा किसने कलेक्ट किया, डेटा के कॉलम कितने हैं, सो ऑन सो फोर्थ, बाकी सारी चीज़ें। और डेटा बजाते खुद कॉलम और रोज़ के अंदर अगर हम रेक्टेंगुलर डेटा की बात करें जिसमें कॉलम्स एंड रोज़ हमारे पास आती हैं, इसको स्ट्रक्चर डेटा भी बोलते हैं। और ये स्ट्रक्चर डेटा हमारे पास एक नई जो इनपुट है वो लेके आता है, ठीक है। अब इस डेटा के ऊपर अगर आप बिलीव करके बैठ जाएं कि जिस बंदे ने भी ये डेटा कलेक्ट किया और जो उसका पर्पस था उसकी बेट पे, बेस पे ये डेटा हंड्रेड परसेंट ठीक है, तो ये बिल्कुल गलत चीज़ होगी। You can not से कि anything can be hundred percent correct, ठीक है। अब ये हंड्रेड परसेंट अगर आप कहते हैं, फॉर एग्जांपल आपका किसी एक ऐसे बंदे पे यकीन है कि यार अगर वो बंदा डेटा कलेक्ट करेगा ना तो वो तवाज़न बरकरार रखता है, उसको डेटा की टेक्निक्स आती हैं, वो अच्छा एक स्टैटिस्टिशियन है and he knows how to collect the data या she knows how to collect the data. लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब आप अंधाधुंध बिलीव करके बैठ जाते हैं। सो, उससे पहले कुछ प्रोसेस होते हैं, जब आपके पास डेटा आया आपने एक सेकंड प्रोसेस से उसे गुजारना है। उस प्रोसेसिंग को हम बोलते हैं डेटा की Pre-processing, यानी कि डेटा को किस तरीके से आपने हैंडल करना है। अब data preprocessing क्यों ज़रूरी है और कौन-कौन से स्टेप्स इसके अंदर आते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। डेटा Pre-processing का मतलब ही ये है कि डेटा को इस काबिल बनाना कि वो डेटा एक machine learning model के यूज़ के लिए बेहतरीन साबित हो, अप टू 100% करेक्ट डेटा हो। ऑब्वियसली हम वैलिडिटी और बाकी चीज़ें नहीं देख सकते, बट डेटा खुद हम देख सकते हैं कि डेटा किस तरीके से हमारे पास आ रहा है। और अक्सर औकात लोग क्या करते हैं, जब वो डेटा की Pre-processing के ऊपर बात करते हैं ना, दे मिस मैनी स्टेप। वो कहते हैं कि अगर डेटा ही साफ हो हमें फिर Pre-processing की क्या ज़रूरत है। Pre-processing is always needed. ये एक ऐसा स्टेप है विच इज़ नीडेड ऑलवेज। क्यों चाहिए होता है? अगर डेटा करेक्ट है ना, फिर भी आपने कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स Pre-processing में पढ़ने होते हैं which are needed to actually prove, improve that data, और उस डेटा को इस काबिल बनाना कि Machine Learning का मॉडल उस पर काम करे। अब data preprocessing के कई स्टेप्स हैं, मैं अभी आपको बताता हूँ कि data preprocessing जो है उनके की स्टेप्स कौन-कौन से हैं और टेक्निक्स कौन-कौन सी हैं। data preprocessing के अंदर आपका जो टेक्निक्स या टूल्स या जो भी मेथड्स आप यूज़ करते हैं उनको यहाँ पे हम देखने वाले हैं। नंबर वन पे आता है कि जनाब आपका डेटा जो आपके पास आया है, इस डेटा की बेस पे आप डेटा क्लीनिंग कैसे करेंगे और क्यों करेंगे। यानी कि मैं यहाँ पे अगर लिखूं डेटा क्लीनिंग तो इसका मतलब क्या है, ठीक है। डेटा क्लीनिंग क्यों करनी है, किस वजह से करनी है, क्यों ज़रूरत हमें पड़ गई और डेटा क्लीनिंग हमारे लिए क्या बाइस बन सकती है। सो, इसके लिए पहले तो आपको पता होना चाहिए पर्पस क्या है, ठीक है, वही एम वाली बात। हम क्या करते हैं डेटा क्लीनिंग के लिए हम कई स्टेप्स देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको भी पता है कि जब आप घर में कोई सफाई करते हैं या कोई चीज़, अ, चेक करते हैं, फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि मैंने अपने रूम की सफाई कर ली, तो डेटा की सफाई करने से पहला मुराद ये होगा कि आप डेटा को टाइडी अप करते हैं, यानी कि जो एक किस्म का डेटा है उसको एक साइड पे कर लेते हैं, जो दूसरी किस्म का उसको दूसरी साइड पे, तीसरी किस्म का तीसरी साइड पे, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि यार मेरी तो शेल्फ के अंदर कुछ शॉपर्स पड़े हुए हैं, ठीक है, शॉपर्स पड़े हैं, इनका यूज़ कोई नहीं है, बस ऐसे ही मैंने देसी होने के नाते वो शॉपर्स जो हैं अपने रूम के अंदर ऐवें इकट्ठे किए हुए हैं, शॉपर दे शॉपर, शॉपर के बीच में शॉपर, शॉपर से आगे शॉपर, अक्सर औकात ऐसा होता है। तो आप उनको क्या करते हैं, उनको डिस्कार्ड करते हैं क्योंकि वो आपको ज़रूरी नहीं चाहिए, ठीक है, ऐवें ही रखे हुए हैं कि कभी काम आएंगे। ये कभी काम आने वाली चीज़ें आपने निकाल देनी है, टाइडी करना है डेटा को, मतलब तहें लगा के चीज़ों की रखनी है, ठीक है। और तीसरा कॉन्सेप्ट अगर आप देखें डेटा क्लीनिंग के अंदर, आपको पता होगा कि यार मेरे पास ये शेल्फ के अंदर ये वाली एक मिसिंग स्पेस है, ठीक है, इसको कैसे फिल करूं। फॉर एग्जांपल आपके पास अगर 100 हैंगर्स हैं, I am just saying, आपकी अगर शेल्फ बड़ी है, 100 हैंगर्स हैं और उसमें सिर्फ 3 शर्ट्स टंगी हुई हैं, तो आप क्या करते हैं, आप एक एक नेचर आपकी बन जाती है कि ये जो सौ हैंगर्स आपके पास टंगे हुए हैं ना अपनी अलमारी के अंदर, आप क्या करते हैं, तीन शर्टें तो तीन हैंगर्स पे टांग देते हैं, फिर अपनी देसी ज़ुबान के अंदर बोला जाए तो पेटी या आप स्टोरेज रूम में जाते हैं, वहाँ से अपना कोई ऐसा सामान लेके आते हैं जो इन हैंगर्स पे फिट आए। तो इसी कॉन्सेप्ट को मैं बोलूँगा मिसिंग वैल्यूज़, ठीक है। मिसिंग वैल्यूज़ को आप इम्प्यूट करते हैं। कभी ऐसा होता नहीं है बाय the way कि सौ हैंगर टंगे हों और तीन शर्टें हों, other than the hotel rooms. अगर आप कहीं पे कॉन्फ्रेंस पे जाते हैं तो वहाँ पे ये हो सकता है, but on the other side आप मिसिंग वैल्यूज़ को यहाँ पे इम्प्यूट करते हैं। फिर ये जो आपने डेटा डिस्कार्ड किया है, या तो इन शॉपर्स को आप डिस्कार्ड कर देते हैं या आप क्या करते हैं, इनको इन यूज़ लेके आते हैं, ठीक है। और इन्हीं शॉपर्स को आप समझ लें कि ये आउटलायर्स हैं, ठीक है। आप इनको डिस्कार्ड भी कर सकते हैं और आउटलायर्स को अच्छे तरीके से आप मेंटेन भी कर सकते हैं। फिर अगली चीज़ आती है, ये जो मिसिंग वैल्यूज़ हैं और डेटा आपने टाइडी अप किया हुआ है, कुछ शॉपर्स को आपने यूज़ किया है, इन सभी को मिला के आप एक नया डेटा का कॉलम या रो भी बना सकते हैं। कॉलम्स ज़्यादातर मैं इनको बोलता हूँ कॉलम्स या वेरिएबल, रोज़ रहने देते हैं because we will need that later on. आप पिछले डेटा को यूज़ के यूज़ करके नया डेटा भी बना सकते हैं। सो, ये क्लीनिंग के अंदर तो बाई चांस नहीं आता ये वाला मेथड जो है, लेकिन आप ये कर सकते हैं कि एक जो आपके पास एज का कॉलम है, ये अगर ईयर्स के अंदर है, आप दूसरा कॉलम बना लें कि जो मंथ्स के अंदर हो। सो, इस तरह के काम आप कर सकते हैं और इनको फीचर इंजीनियरिंग बोलते हैं, लेकिन इस कॉन्सेप्ट की तरफ हम बाद में आते हैं। अब इस डेटा क्लीनिंग के बाद जिसमें आप क्या करते हैं, मिसिंग वैल्यूज़ को फिल करते हैं, नॉइजी डेटा को निकाल देते हैं। नॉइजी डेटा ये शॉपर्स आप समझ लें, ठीक है, नॉइजी डेटा भी इसे बोल सकते हैं, इसको आप निकाल के बाहर कर देते हैं। आप आउटलायर्स को रिमूव करते हैं, आप डेटा के अंदर इन कंसिस्टेंसीज जो होती हैं, यानी कि आप डेटा की तहें लगा के रखते हैं। ये नहीं है कि आपका डेटा जो है किचन वाले बर्तन का सामान आप कभी भी अपनी कपड़ों वाली शेल्फ में नहीं रखते, ठीक है। ये नहीं होता कि शोकेस के अंदर आप अपनी शर्टें फंसा के बैठे हों, इवन दो आपके पास अलमारी है, तो जो चीज़ जहाँ पे चाहे जानी चाहिए वहाँ पे जाए। तो डेटा क्लीनिंग एक प्रोसीजर है data pre-processing का, ठीक है। सो इसका मकसद क्या होता है, डेटा को साफ सुथरा करके एक साइड पे अच्छे तरीके से मेंटेन करना। अब इसी से रिलेटेड आपके पास आता है दूसरा पॉइंट। दूसरे पॉइंट को अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, सो दूसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बोलते हैं डेटा इंटीग्रेशन। अब जैसे मैंने आपको डेटा कलेक्शन की टेक्निक्स बताई थी, आपको ट्राइंगुलेशन का मेथड मैंने पढ़ाया था, यानी कि एक ही काम तीन तरीकों से किया जाए, फिर उन तीन तरीकों से आप एक पॉइंट पे पहुंचे, ट्राइंगुलेशन का मेथड। अब अगर आपके पास मल्टी मेथड के थ्रू डेटा आया है मल्टीपल मेथड्स के थ्रू, तो आप क्या करें, उसको इंटीग्रेट करें, ठीक है। डेटा को इंटीग्रेट करने का मतलब यह है कि अगर आप, आपने तीन तरीकों से, दो तरीकों से या चार तरीकों से सेम डेटा कलेक्ट किया है, उनको इंटीग्रेट करें, ठीक है। मतलब ये कि मैं चाहता हूँ फैसलाबाद में लड़के ज़्यादा पढ़ रहे हैं कि लड़कियाँ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ज़्यादा पढ़ रही हैं, तो मैं क्या करता हूँ, मैं तीन लोगों को भेजता हूँ कि फै-, फैसलाबाद की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं सभी में जाके काउंट करें फीमेल्स एंड मेल्स को, ठीक है, फीमेल्स एंड मेल्स को, फीमेल्स एंड मेल्स को, ठीक है, या डेटा कहीं से ले, तो ऑब्वियसली तीनों का रिजल्ट जो है वो डिफरेंट होगा। And at the end we have to integrate that data. इसको हम डेटा इंटीग्रेशन भी बोलते हैं, इस चीज़ को डेटा पूलिंग भी बोलते हैं, डेटा को पूल करना, ठीक है। और ये स्टैटिस्टिक्स के अंदर बहुत ज़रूरी टेक्निक है कि दो या दो से ज़्यादा टेक्निक से अगर आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं तो इसको डेटा को पूल भी कर सकते हैं। आप पूल से मुराद होता है कि अगर तीनों का डेटा स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट आ रहा है तो आप इनको तीन को तीन रेप्लिकेट्स भी बोल सकते हैं। और ऑन द अदर साइड आप इनको ये भी कह सकते हैं कि एक बंदे का डेटा जो था उसी के अंदर जो मिसिंग डेटा है वो ऐड कर दो, उसी के अंदर जो मिसिंग डेटा है वो ऐड कर दो, समथिंग लाइक दैट। सो आप डेटा को इंटीग्रेट करते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आ जाती है कि आपके पास डुप्लीकेट्स आ जाते हैं, ठीक है, डुप्लीकेट्स, जिसको हम बोलते हैं कि डेटा जो है वो रिडंडेंट हो गया, डेटा दो दफ़ा आ रहा है, रिडंडेंसी, डेटा की रिडंडेंसी जो है, redundancy R E D U N, redundancy, redundancy जो है डेटा की बढ़ जाती है। तो आपने डुप्लीकेट्स को भी रिमूव करना होता है, डेटा रिडंडेंसी को भी, ये सेम चीज़ होती है, ठीक है। जो इनकंसिस्टेंसीज आपके पास डेटा इंटीग्रेशन के बाद आती हैं वो भी रिमूव करना, यानी कि आपने डेटा इंटीग्रेशन किया, डेटा क्लीन एक बंदे का किया, दो का किया, तीन का किया, फिर डेटा को इंटीग्रेट कर लिया। इसके बाद आपने डेटा इंटीग्रेशन के बाद दोबारा डेटा क्लीनिंग भी करनी है। क्यों? क्योंकि आपके पास नया डेटा आ गया, ठीक है। सो उससे क्या होगा, डेटा रिडंडेंसी, डुप्लीकेट रिमूवल और बाकी स्टेप्स इसी के अंदर ऐड हो जाएंगे। So we can integrate these steps, data redundant होना और डेटा का डुप्लीकेट जो है उनको हमने डील करना है, ठीक है, डुप्लीकेट्स। यहां तक समझ आ गई कि आप किस तरीके से डेटा को प्री प्रोसेस करते हैं। You have to go with a method. वो मेथड क्या है वो हम देख रहे हैं यहाँ पे। इसके बाद जो अगली चीज़ है, आप लोगों को समझ आ रही है ना, चैट में मुझे साथ साथ बताइएगा कि इफ एवरीथिंग इज क्लियर, अगर कोई क्वेश्चन हुआ आप साथ में पूछ भी सकते हैं। फिर हम क्या करते हैं, अगला तीसरा स्टेप ये होता है, जब आपके पास डेटा क्लीन हो गया, रिडंडेंट उसकी चीज़ें रिमूव हो गई, तो थर्ड स्टेप पे जाके आपके पास एक, एक, एक टेक्निक आती है जिसको हम बोलते हैं डेटा को ट्रांसफॉर्म करना, ट्रांसफॉर्मेशन, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। डेटा ट्रांसफॉर्मेशन क्या होती है?
अब आपको भी पता है कि आपने डेटा को ऐसी टेक्निक के थ्रू ट्रांसफॉर्म करना है कि वो डेटा जो है एक स्केल में आ जाए। तो इसका मतलब है डेटा स्केलिंग एक स्टेप हो गया। डेटा स्केलिंग इसके अंदर आप कर सकते हैं। इसके अलावा नॉर्मलाइजेशन जो है आप इसके अंदर करते हैं डेटा की, इस स्टेप के अंदर। या आपको पता हो कि डेटा मेरे पास क्लीन हो गया, everything is fine, now I have to scale the data और नॉर्मलाइज द डेटा। और इसी स्टेप के अंदर आप डेटा की एग्रीगेशन भी करते हैं। डेटा एग्रीगेशन, एग्रीगेशन क्यों करनी ज़रूरी है, मैं भी आपको एक मिसाल देता हूँ। हमारे पास टाइटैनिक का डेटा है, अगर टाइटैनिक का डेटा है और उसके अंदर ये एग्रीगेशन की एग्जांपल आपको मैं देने लगा हूँ। उसके अंदर एक कॉलम है कि अगर बंदे का स्पाउस था कि नहीं, ठीक है, स्पाउस, ठीक हो गया, अगर स्पाउस था कि नहीं उसके साथ, ठीक है, और एक कॉलम था कि वो अलोन ट्रैवल कर रहा है कि नहीं कर रहा, जो पैसेंजर है। फिर एक कॉलम उसी टाइटैनिक के डेटा के अंदर है जिसको हम पेरेंट चिल्ड्रन बोलते हैं, ठीक है। अब अगर ये तीन कॉलम हमारे पास हों, इसमें सिबलिंग स्पाउस था S B P S P, ठीक है, टाइटैनिक के डेटा के अंदर, मैं आपको अभी दिखाता भी हूँ। तो अगर ये तीन कॉलम हमारे पास हैं, इसकी बेस पे आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फैमिली मेंबर कितने हैं उस बंदे के जो ट्रैवल कर रहे हैं, फैमिली साइज। तो इसको बोलते हैं डेटा को एग्रीगेट करना, यानी कि तीन कॉलम्स की जो वैल्यूज हैं उनको एग्रीगेट करके यहाँ पे लिखना कि उसका फैमिली साइज कितना था। अगर अलोन वाला यस कह रहा है तो हमें उसकी फैमिली साइज को कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर उसका सिबलिंग या स्पाउस साथ में सफ़र कर रहे हैं या पेरेंट चिल्ड्रन कर रहे हैं तो हम इन दोनों को मिला के उसका फैमिली साइज बना लेते हैं, ठीक है। So this is called data aggregation. Data aggregation क्या होती है, आप कंबाइन करते हैं दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स को, ठीक है, combining two or more variables, combining two or more variables. अच्छा, अगर मैं यहाँ पे टू और मोर वेरिएबल्स की बजाय टू और मोर फीचर्स भी करूँ देन इट्स फाइन, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूँ क्यों। अगर कोई भी आप डेटा के अंदर कॉलम लें, इन सभी कॉलम्स को हम बोलते हैं वेरिएबल्स, ठीक है। अगर ये चार कॉलम है डेटा के अंदर, इन चारों के चारों को हम बोलेंगे these all are called as variables. लेकिन ये जो तीन हैं, अगर मैं इनको x one, x two, x three लिखूं, यानी कि ये मेरे फीचर्स हो जाएंगे, और जो चौथा है ये मेरे पास, अगर मैं इसको वाई लिखूं तो ये मेरे पास लेबल हो जाएगा, ठीक है। सो, अब वेरिएबल्स की टाइप कौन सी होती है, या तो फीचर हो सकता है वेरिएबल या लेबल हो सकता है। फीचर और लेबल के अंदर मैंने अच्छा खासा डिफरेंस आपको पिछले लेक्चर के अंदर बताया था, so I am not going to actually, uh, tell you again, ठीक है।
अब इसके बाद इसी स्टेप के अंदर, डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर आप क्या करते हैं, डेटा जनरलाइजेशन का एक स्टेप करते हैं, which is very important. Data generali-, generalisation. आप क्या करते हैं, आप अपने डेटा को ब्रॉडर लेवल पे ले जाते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई एक कॉलम है डेटा का और वो दूसरे कॉलम्स के साथ लिंक कर रहा है। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एज का कॉलम है, ठीक है। अब ये है न्यूमेरिक डेटा, मैं क्या करूंगा, इसकी बिनिंग कर दूंगा डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर। मैं कह दूंगा कि पाँच साल से छोटे बच्चे, फिर पाँच से दस साल के बच्चे, फिर ग्यारह से अठारह साल के टीनेजर्स, फिर इसी को मैं कर देता हूँ अठारह से तीस, फिर मैं करता हूँ इकतीस से पैंतालीस और ग्रेटर देन पैंतालीस, ठीक है। सो ये मेरे पास एज की कॉलम की बेस पे ये कैटेगरीज अगर मैं बनाऊंगा तो इससे मुझे जनरलाइज हो जाएगा कि बड़ा कॉन्सेप्ट कैसे बनाना है, ठीक है। तो इस जनरलाइजेशन को बेसिकली हम ये बोलते हैं कि आप लो लेवल डेटा को, यानी कि जो डेटा ऊपर से नीचे आते आते बड़ा स्पेसिफिक हो रहा है एक फनल की तरह, आप उसको ब्रॉडर कॉन्सेप्ट के अंदर ले जाते हैं। यानी कि आप ऊपर से नीचे हो रहा था ना डेटा, यानी कि एज हर किसी की स्पेसिफिक हो रही थी, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे स्पेसिफिक एज से जनरल एज की तरफ लेके जा रहे हैं पांच या सात बड़े ग्रुप्स बना के। तो इसको हम बोल देते हैं कॉन्सेप्ट हायरार्किकल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। लेकिन अगर इसको हम समझें तो इसको जनरलाइजेशन भी बोलते हैं कि डेटा को जनरलाइज करना ताकि आप Machine Learning का मॉडल फिट कर सकें और बता सकें कि क्यों हम वाई जो है फलां चीज़ को कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। अब आपकी एक मैं आपको मैं मिसाल देता हूँ कि टाइटैनिक का अगर हम डेटा देखें, उसके अंदर सर्वाइव्ड का कॉलम बहुत ज़्यादा दफ़ा वाई लिया जाता है। क्यों? क्योंकि टाइटैनिक की जब भी बात आती है हर किसी के माइंड में आता है कि बचा या अल्लाह को प्यारा हो गया, कितने लोग बचे, क्यों बचे, क्यों नहीं बचे, ठीक है। तो सर्वाइव्ड हमेशा आपकी आउटपुट में आता है, यानी कि आप प्रिडिक्ट करते हैं कि एज इतनी थी, फलां चीज़ इतनी थी, उसका किराया इतना उन्होंने पे किया था, फर्स्ट क्लास थी, सेकंड क्लास थी, जेंडर इतना था, और वो पैसेंजर सर्वाइव किया कि नहीं किया, ठीक है। सो ये जे-, डेटा जनरलाइजेशन इस वजह से हमारे पास इंपॉर्टेंट होती है। सो हमने तीसरा स्टेप देखा data preprocessing का, जिसको हम डेटा ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। इसमें डेटा को स्केल या नॉर्मलाइज किया जाता है, डेटा को एग्रीगेट किया जाता है, डेटा को जनरलाइज किया जाता है। अभी तक हमने कौन-कौन से स्टेप देख लिए? हमने देखा जनाब data cleaning, data integration and then data transformation. इन तीनों स्टेप्स को बाद में हम इकट्ठा भी करेंगे, but for now we are going towards our next step which is also important one, number four. और ये स्टेप हमें बताता है कि डेटा रिडक्शन क्या होती है।
Data reduction. Data reduction ये Pre-processing के अंदर ही आता है। आपके पास से फॉर एग्जांपल 50 वेरिएबल्स हैं और 50 की बेस पे आप एक को प्रेडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि 50 फीचर्स हैं आपके पास, जो कॉलम है उसकी बेस पे इक्यावनवां कॉलम आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं। तो आप क्या करते हैं, बजाय 50 के आप कुछ ऐसे एनालिसिस करते हैं कि आप ये वाली डायमेंशन, क्योंकि डायमेंशन ही है ना, अगर आप गौर करें जितने आपके पास कॉलम बढ़ते जाएंगे उतनी डेटा की डायमेंशन बढ़ती जाएगी, ठीक है। मिसाल के तौर पे मेरा अगर डेटा सेट है 50 कॉलम का और मेरे पास हैं 100 रोज़, तो 50 मल्टीप्लाइड बाय 100 कितना होगा जी, ये 5000। अगर इसी में से 50 की बजाय मैं 25 कॉलम सेलेक्ट कर लूँ टॉप प्रायोरिटी पे, उसको 100 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मेरे पास 2500 आ जाएगा। मीन्स आधे कॉलम से हमारा आधा डेटा जो है वो कम हो जाएगा और उस पर हमारी प्रोसेसिंग भी अच्छी होगी और हम अच्छे अच्छे तरीके से परफॉर्म भी कर सकते हैं। समटाइम्स क्या होता है कि ये 50 के 50 वेरिएबल इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते to be as an input variable, तो हम उनको भी निकाल देते हैं। तो इस कॉन्सेप्ट को डेटा रिडक्शन बोलते हैं और इस मेजर कॉन्सेप्ट को आप Machine Learning में एज ए नेम जब सुनेंगे तो इसको बोलते हैं डायमेंशनैलिटी, डायमेंशनैलिटी रिडक्शन, यानी कि आप इनपुट कॉलम्स को रिड्यूस करके सिर्फ उन कॉलम्स पे लेके आ रहे हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कम इंपॉर्टेंट वाले आप उठा के साइड पे कर देते हैं। इसके लिए आप डिफरेंट किस्म की, अ, जो है वो, अ, टेक्निक्स यूज़ करते हैं डायमेंशनैलिटी रिडक्शन के लिए, और डायमेंशनैलिटी रिडक्शन को और कई तरीक़ों से देखा जाता है, लेकिन एक इसकी जो मेजर टेक्निक है, आप पीसीए एनालिसिस कर सकते हैं डायमेंशनैलिटी रिडक्शन के लिए, ठीक है, डेटा को रिड्यूस करने के लिए आप डिफरेंट किस्म के मल्टीवेरिएट एनालिसिस जो हैं वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है, और इंशाल्लाह we are going to, we are going to learn this multivariate analysis, ठीक है। तो टेक्निक्स हमारे पास टू रिड्यूस द डेटा, एक तो हो गया डायमेंशनैलिटी रिडक्शन कि आप डायमेंशन को कम कर दें, ठीक है। दूसरी होती है न्यूमरोसिटी, न्यूमेरोसिटी रिडक्शन। ये टर्म आपने पहली दफ़ा आप में से काफ़ी लोगों ने सुनी होगी बिकॉज मैं इस कॉन्सेप्ट को डिफरेंट वे में पढ़ाता हूँ, but why we are using this मैं अभी आपको समझाता हूँ। न्यूमरोसिटी रिडक्शन क्या होती है, एक चीज़ आप लिखते हैं इंग्लिश के अंदर, मैं यहाँ पे आपको मिसाल देता हूँ। यहाँ पे न्यूमरोसिटी रिडक्शन के अंदर आप क्या करते हैं, डेटा आपके पास है, से for example I would say मेरे पास एक डेटा है मेल का, फिर उसी कॉलम में आगे आता है फीमेल, मतलब ये कि सेक्स का डेटा है मेरे पास, जेंडर जिसे बोलते हैं, So male female, male female, मैं जितनी दफ़ा मेल फीमेल लिखूंगा उतनी दफ़ा मेरे पास हर एक सेल के अंदर, अगर आप इसको एक सेल तसव्वुर करें, हर एक सेल के अंदर मेल की जगह पे आपके पास चार अल्फ़ाबेट्स आ रहे हैं, एक दो तीन चार। फीमेल की जगह पे आपके पास आ रहे हैं छः, तो चार और छः, ये अल्फ़ाबेट्स को जब हम मिलाते हैं, आगे तक लेके जाते हैं, और इस तरह हमारे पास कैटेगोरिकल वेरिएबल काफ़ी होते हैं, तो ये सारे के सारे अल्फ़ाबेट मिलके न्यूमरस अल्फ़ाबेट्स या न्यूमरस नंबर्स आ जाते हैं हमारे पास। बजाय ये मेल लिखने के या फीमेल लिखने के, अगर मैं इसको वन और ज़ीरो लिखता जाऊं तो मेरे पास चार नंबर्स की बजाय ये जो नंबर, अ, हमारे पास चार अल्फ़ाबेट्स हैं, सिर्फ एक न्यूमेरिक नंबर हमारे पास आ रहा है, ठीक है। फीमेल छः की बजाय सिर्फ ज़ीरो हम लिख रहे हैं। Also computer understand this zero and one faster than alphabets, ठीक है। अब आप खुद देखें कि हमने क्या किया, सिर्फ डेटा को कैटेगोरिकल से न्यूमेरिक में जब हमने चेंज किया, उसकी न्यूमरोसिटी रिडक्शन होगी। और इन टेक्निक्स को हम डेटा इनकोडिंग टेक्निक्स भी बोलते हैं, इनकोडिंग टेक्निक्स, ठीक है। और इसमें काफ़ी किस्म की टेक्निक्स हैं, हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे भी वो, जिनमें वन हॉट इनकोडिंग है, लेबल इनकोडिंग है, and there are many other encoding as well, ठीक है। सो ये क्या करती हैं, ये आपके इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स को रिड्यूस करके न्यूमेरिक नंबर्स के अंदर ले जाती हैं, ज़ीरो वन ज़ीरो वन के अंदर, and there are many other techniques like that. So हम उनको भी पढ़ेंगे, but for now dimensionality reduction के साथ न्यूमरेसिटी रिडक्शन जो है वो भी ज़रूरी होती है। फिर ऑब्वियसली आप डेटा को कंप्रेस भी कर सकते हैं। The third one is data compression. आप डिफरेंट मेथड्स यूज़ करके डेटा को कंप्रेस करते हैं ताकि किसी तक अगर पहुंचाना है और इसको यूज़ करना है तो आप उस पर काम कर सकते हैं। सो, हमारे पास डेटा रिडक्शन के अंदर पहला आया dimensionality reduction, second one is numerosity reduction, third one is data compression. ये तीन सेकंड में ही आता है। So third one is data compression. तो हमारे पास तीन ये वाले मेथड्स बनते हैं टू रिड्यूस द डेटा। अब आप सोच रहे होंगे डेटा हम रिड्यूस क्यों करते हैं? डेटा इस वजह से रिड्यूस करते हैं, पहली बात तो ये, जब आप डेटा को अपने पीसीज में यूज़ करते हैं, you need a very high computational, uh, specs on your PC. मतलब आपके पास रैम ज़्यादा हो, हार्ड डिस्क ज़्यादा हो, and there are many other things जो आपके पास ज़्यादा होनी चाहिए। इसका मतलब जिसके पास पीसी अच्छा नहीं है वो ना करे ये काम, ऐसा बिल्कुल नहीं है। So you can reduce the data और कोई ऐसी टेक्निक यूज़ करके रिड्यूस करें कि आपके मॉडल की परफॉर्मेंस भी ना ख़राब हो, ठीक है। सो इस वजह से डेटा रिडक्शन की टेक्निक्स हैं। सेकेंडली, जब आप पायलट प्रोजेक्ट कोई भी कर रहे होते हैं, पायलट प्रोजेक्ट का मतलब होता है छोटा प्रोजेक्ट जो बड़े प्रोजेक्ट का एक हिस्सा होता है, तब आप ये टेक्निक्स और भी हैवीली यूज़ करते हैं। हाँ, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन है फिर भी आप अक्सर औकात डायमेंशनलिटी रिडक्शन को प्रेफर करते हैं। क्यों? उसकी रीज़न ये है कि हमने वही फीचर लेने हैं जिनका इम्पैक्ट पड़ रहा है आपकी आउटपुट पे, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैंने फैसलाबाद से लाहौर जाना है तो कौन-कौन से फीचर्स होंगे इनपुट में? पहली बात ऑब्वियसली कि मैं अकेला जा रहा हूँ या किसी के साथ जा रहा हूँ। दूसरी बात, सवारी कौन सी है, क्या वो मोटरसाइकिल है या कार है या बस में ट्रैवल कर रहा हूँ या ट्रेन में कर रहा हूँ। सेकंड चीज़ वो होगी। थर्ड चीज़ ये होगी कि मेरे पास पैसे कितने हैं, ऑब्वियसली मैंने किराया देना है, रेंट देना है और उसकी बेस पे मैं जा सकता हूँ। अब ये तो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है, कि मैं अकेला जा रहा हूँ, किस पे जा रहा हूँ और पैसे कितने हैं। These three things are important. अब अगर मैं ये कहूँ कि मैंने खाना खाया या नहीं खाया, इट डजेंट मैटर। क्यों? लाहौर जाने के लिए खाना खाना या ना खाना ज़रूरी नहीं है। तो ये जो चौथा कॉलम है ना, खाना खाया या नहीं खाया, इस तरह के कॉलम्स को हम निकालते हैं डेटा डायमेंशनलिटी रिडक्शन में। क्यों? इनका इम्पैक्ट कम होता है। हो सकता है ज़्यादा भी हो, क्योंकि हो सकता है कि आप, आप ये सोचो कि भूखे पेट सफ़र नहीं हो सकता और रास्ते में कहीं पर रुकना भी है, खाना भी खाना है, बट हमने वो पैसों वाली बात कर ली और कार वाली बात कर ली तो उन पर वो इम्पैक्ट करता है। अब इस तरह की और भी चीज़ें हैं। अब एक और वेरिएबल अगर इसमें मैं डेटा में काउंट करूं, अगर मैं खुद से डेटा कलेक्ट करूं कि मेरा कोई जानने वाला लाहौर में है या नहीं है, ऑब्वियसली जानने वाला है तो मैं जा रहा हूँ, तो इस तरह का वेरिएबल जो है वो भी हमारे पास जो है उस इतनी वैल्यू नहीं रखता बेस्ड ऑन कि मैं लाहौर कितनी देर में पहुँच रहा हूँ, something like that. So believe me, if, if, if you know कि डेटा रिडक्शन क्यों ज़रूरी है, कहाँ पे ज़रूरी है, आपका दिमाग खुला होना चाहिए कि why we are doing this और हम फलां फलां वेरिएबल को क्यों ले रहे हैं। और यकीन माने अगर आपका दिमाग ये काम नहीं कर रहा कि कैसे कौन से वेरिएबल को सिलेक्ट करना है, there are techniques like P C A model, like Gaussian mixture model, like t-SNE, like there are many other techniques जो इंशाल्लाह हम देखने वाले हैं डायमेंशनल रिडक्शन के अंदर। अब एक हमारे पास चार स्टेप हो गए, पांचवा स्टेप है हमारे पास, बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी। ये पांच के पांच स्टेप आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं और ये data pre-processing इसके अंदर समाती है। पांचवा स्टेप है जी हमारे पास डेटा डिस्क्रिटाइजेशन। डेटा डिस्क्रिटाइजेशन। अब आपको पता है कि डिस्क्रीट वेरिएबल क्या होते हैं, जो काउंटिंग में आते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। कॉन्टिन्यूस क्या होते हैं, 1.01 भी आ गया और डेसिमल्स वगैरह में भी आ गया। अब मुझे बताएं कि जब आप डिस्क्रीट वेरिएबल की बात कर रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आपने डेटा को डिस्क्रीट वेरिएबल्स के अंदर कन्वर्ट करना है। तो हम इसको बोलते हैं कि हम अपने न्यूमेरिक डेटा को, न्यूमेरिक डेटा को जब हम न्यूमेरिक डेटा को जब हम नॉमिनल वेरिएबल्स के अंदर कन्वर्ट कर सकें, इसको हम डेटा डिस्क्रीटाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। यानी कि बड़े डेटा को ब्रॉडर लेवल पे ले जाना। फॉर एग्जांपल मेरे पास एज का जो ग्रुप आया, पहले भी मैंने आपको बताया डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर भी, अगर उसी मिसाल को हम दोबारा देखें तो हम यहाँ पे नॉमिनल वेरिएबल्स के अंदर इनको कन्वर्ट कर सकते हैं, एज के ग्रुप को, फेयर को भी नॉमिनल के अंदर हम कर सकते हैं। And there are many things which you can do on nominal variables. से फॉर एग्जाम्पल आपने अगर गूगल डेटा एनालिस्ट का, अ, जो मैंने असाइनमेंट दी थी, खासतौर पे गूगल प्ले स्टोर, प्ले स्टोर की और एप्पल ऐप स्टोर की एग्जांपल ई डी ए एनालिसिस के अंदर हमारे पिछले लेक्चर में तो उसमें मैंने बताया था कि आप एम बीज़ के अंदर जो आपकी ऐप का साइज़ है उनको या तो जी बीज़ में कर लेते हैं या बाइट्स में भी कर लेते हैं, इट डिपेंड्स ऑन यू। और फिर आप उनको कैटेगरी वेरिएबल के अंदर डालते हैं, नॉमिनल वेरिएबल के अंदर। कैटेगोरिकल का मतलब ये है कि नॉमिनल वेरिएबल। अब यहाँ पे मैं आपको मिसाल इसकी दी है कि न्यूमेरिक वेरिएबल को अगर आप कैटेगोरिकल, क्योंकि नॉमिनल कैटेगोरिकल ही होता है, ऑर्डिनल तो बन नहीं सकता। सो न्यूमेरिक को जब आप बेसिकली न्यूमेरिक वेरिएबल को जब आप कन्वर्ट करते हैं कैटेगोरिकल वेरिएबल के अंदर, तो इसको हम बोलते हैं डेटा डिस्क्रिटाइजेशन कैटेगोरिकल के अंदर, ठीक है। और इसमें हम बिनिंग एल्गोरिथम और बाकी एल्गोरिथम यूज़ करते हैं, ठीक है। अब इसको आप डेटा एग्रीगेशन के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं और फ्यूचर में आप डिफरेंट वेरिएबल्स को जब कन्वर्ट करते हैं यू कैन यूज़ दिस, और ये टेक्निक बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। सो, हमारे पास data pre-processing का अगर मैं पूरा चार्ट लेआउट करूँ now, so we can say कि जब हमने डेटा को प्री प्रोसेस करना है तो उसमें कौन-कौन से स्टेप हैं, एनलिस्ट करते हैं जी उनको और बारी-बारी लेके चलते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ है डेटा क्लीनिंग, ठीक है, डेटा क्लीनिंग। फिर दूसरी चीज़ है हमारे पास डेटा इंटीग्रेशन, डेटा इंटीग्रेशन। तीसरा स्टेप है जी हमारे पास डेटा ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन। चौथा स्टेप है जी हमारे पास data reduction, and the fifth one is हमारे पास data discretization, discretization, data discre, D I S cretization, ठीक हो गया। तो ये हमारे पास पांच स्टेप हैं। अब इन पांच स्टेप्स के अंदर आप सारे के सारे काम जो हैं data pre-processing के करते हैं। और अगर आपको पिछला लेक्चर याद है तो उसके अंदर मैंने क्लियरली बताया था कि data pre-processing के ऊपर एक डेटा साइंटिस्ट, एक machine learning इंजीनियर अस्सी फीसद टाइम लगाता है और बीस फीसद टाइम सिर्फ मॉडल डेवलपमेंट पे लगता है। तो अगर आप अस्सी फीसद टाइम इस एक स्टेप पे लगा रहे हैं, इसका मतलब अगला बीस फीसद भी ठीक होगा। अगर यही अस्सी फीसद टाइम आपने ना लगाया, अगला बीस फीसद का कोई फ़ायदा नहीं है, सारा काम ख़राब हो जाना, मॉडल ने सही तरह काम नहीं करना, and then you will be actually having issues with your boss और स्टेक होल्डर्स और यो जो भी आपके क्लाइंट्स होंगे। सो इन पांच स्टेप्स को याद रखें, इनके अंदर हमने रह के सारा काम करना है। यहाँ तक हमारा data pre-processing का जो स्टेप है वो यहाँ पे होगा। हमने इतनी चीज़ें हमने इसमें करनी है जो मैंने आपको बताई हैं। अब इसको फर्दर हम क्लासीफाई भी कर सकते हैं कि हर स्टेप के अंदर कौन-कौन सी चीज़ आती है, और इसको और भी अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि हमारे पास data pre-processing की जो समरी है वो किस तरीके से आएगी, राइट जी। लेट्स सी। सो।